आ जाओ Daily Vocab Analysis. पहला शब्द है annulment. An official announcement that something such as law, agreement or marriage no longer exists, or the process of making this announcement. So the discovery of the election fraud has led to the annulment of 50,000 votes. यानी जब ये पता लग गया कि भाई इस इलेक्शन में फ्रॉड हुआ है तो पचास हजार के करीब जो वोट्स हैं उनकी कानूनी वैधता जो है वो ख़त्म हो गई, राइट। या जब कहीं पे भी कोई फ्रॉड होता है, स्कैम होता है, तो जो लोग उस प्रक्रिया के थ्रू चुन के आते हैं आ, उनके चुनाव को रद्द कर दिया जाता है। तो एनलमेंट ध्यान रखिए, अच्छा शब्द है। अगला शब्द है नुएंसेस। जरूर कई बार सुना पढ़ा होगा। नुएंसेस का क्या मतलब होता है? बारीकियां। A very slight difference in appearance, meaning, sound, etcetera. The painter has managed cap managed to capture every nuance of the woman's expression. Linguists explore the nuances of language. समझ में आ गया ना? Very slight difference in appearance, जैसे आपको याद होगा आ, इस चैनल पे भी है। अब I love you के लिए लैटिन में क्या है, फ्रेंच में क्या है, तो अलग अलग शब्द। वो टियामो जो एक सॉन्ग भी था, टियामो जिटैम, तो स्पेनिश में क्या है, तो कहीं पे टी आई आ गया, कहीं पे टी ई आ गया। अब आप मुझे बताना, टियामो जो शब्द मैंने बोला है इसमें से कौन सा किस भाषा से बिलोंग करता है? एमोर जो है वो रूट वर्ड है, एम जो है लव के लिए, राइट। तो वहीं से, तो मतलब जो भाषा के बीच की थोड़ी थोड़ी सी बारीकियां हैं, इवन प्रोनाउंसिएशन की बारीकियां हैं, या उसके बीच के कनेक्शंस की बारीकियां, जब हम एटिमोलॉजी पढ़ते हैं कि किसी भी शब्द का जन्म कैसे हुआ, तो उसमें हमें नुएंसेस का पता लगता है। अब जैसे आप गायनेकोलॉजी या पीडियाट्रिशियन की जब आप बात करते हैं तो स्पेलिंग जी वाई एन ए ई या पी ए ई डी, लेकिन अब कई जगहों पे जी वाई एन ई और पी ई डी भी यूज होता है। तो उसके पीछे की कहानी वही है कि जो मूल रूट वर्ड है उसका वो पाइडोस था, पी ए ई डी, और उधर भी जी वाई एन ए ई था। बट ओवर द पीरियड शब्द बदलते जाते हैं, उनके स्पेलिंग्स में भी बदलाव आता है। और मैं बार बार कहता हूँ इंग्लिश एक खिचड़ी भाषा है, इस पर संस्कृतियों का बहुत प्रभाव पड़ता है। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ होती है उनके नुएंसेस को समझना। और वैसे यहाँ पेंटर का एग्जाम्पल है, every nuance of the woman's expression. Expression के लिए एक बड़ा प्यारा शब्द ध्यान में आ रहा है, वो क्या है? वो है काउंटेनेंस। याद रखिए काउंटेनेंस। काउंटेनेंस का मतलब होता है फेशियल एक्सप्रेशन। फेशियल एक्सप्रेशन उसको कहते हैं हम काउंटेनेंस। तो वही बात कि फेशियल एक्सप्रेशन, जैसे we have 70 muscles in our face that can create 7000 kinds of expression. तो अब वहां पे क्या है, वहां पे आपको इतने सारे एक्सप्रेशंस हैं तो उसकी बड़ी बारीकियां हैं। टीएमओ स्पेनिश, गुड मॉर्निंग, जिटेम तो फ्रेंच है, बहुत बढ़िया कुमार सुमन। काउंटेनेंस, अपीयरेंस एक जनरल शब्द है हमारा। भाई सेशन को जो है वो थोड़ा सा शेयर कर दीजिएगा, लाइक और शेयर करने का काम कर दीजिए दोस्तों मित्रों को। इतनी मेहनत होती है वो ज़्यादातर लोगों तक पहुंचे, यही पर्पज है। Acumen, the ability to understand and जज things quickly and clearly. जैसे हम कहते हैं ना बिजनेस एक्यूमेन, फाइनेंशियल एक्यूमेन, यानी बुद्धि की जो आपकी तीक्ष्णता है। She has considerable business and financial acumen. Apprise, to tell or inform someone about something, बहुत प्यारा शब्द है ये। इसके साथ एक और वर्ड जो कंफ्यूजिंग वर्ड में आ जाता है वो होता है अप्रेज। यहीं से आप शब्द सुनते हैं अप्रेजल, राइट। तो अप्रेज और अप्राइज में क्या फर्क हो जाता है? अप्रेजल मैंने इसलिए लिखा है सो दैट आप रिलेट कर पाएं। तो अप्रेजल मीटिंग के अंदर क्या होती है, किसी की भी परफॉर्मेंस जो है उसकी एक असेसमेंट की जाती है। जैसे साल खत्म हो रहा है और फाइनेंशियल ईयर आपको पता है अप्रैल टू मार्च चल रहा होता है, तो जनवरी फरवरी में बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अप्रेजल मीटिंग चल रही होती है कि अगले फाइनेंशियल ईयर से ये सज्जन जो इस ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं उनकी सैलरी कितने परसेंट बढ़ानी है। तो एचआर अप्रेजल मीटिंग करते हैं जिसमें आपकी असेसमेंट होती है परफॉर्मेंस की, आपके के आर एज की, जिसको हम कहते हैं की रिजल्ट एरियाज, कि आपको क्या क्या काम दिए गए थे पिछले साल में, आपकी परफॉर्मेंस कैसी रही और उस आधार पे आपकी सैलरी में क्या बढ़ोतरी होनी चाहिए। तो जो असेसमेंट है किसी की परफॉर्मेंस की उसको अप्रेजल कहा जाता है, और अप्राइज जो है किसी को इन्फॉर्म करना किसी चीज के बारे में। The parents were apprised of their son's injuries. ये भी जैसे अभी हमने कमेंस वर्ड किया ना, तो commence is more formal word, तो वैसे ही अप्राइज भी है कि माता पिता को बच्चे की इंजरीज के बारे में सूचना दे दी गई। याद रखिए अप्राइज। डायलेटांट, ये कई बार वन वर्ड में भी आया हुआ है आपके पेपर में और स्पेलिंग एरर में भी, क्योंकि डबल टी है तो वो कभी सिंगल कभी डबल कभी इधर डबल ऐसे करके ऑप्शन दे देते हैं। A person who is or seems to be interested in a subject but whose understanding of it is not very deep or serious. He's a bit of a dilettante for as far as wine is concerned, right? तो एक इंसान who is or seems to be interested in a subject, ऐसा लगता है कि हाँ उसका इंटरेस्ट तो है, लेकिन जो उसकी अंडरस्टैंडिंग है उस फील्ड के बारे में वो उतनी गहरी नहीं है, सुपरफिशियल है, सतही है, राइट। तो उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं डायलेटांट। अब जैसे he is a bit of a dilettante as far as wine is concerned. अब मान लो कोई वाइन का बड़ा एक्सपर्ट हो और कोई इंसान वैसे तो रखता हो इंटरेस्ट, लेकिन उसको उतना उस फील्ड के अंदर नॉलेज ना हो, उसे हम डायलेटांट कहते हैं। मैंने वही कहा कि वन वर्ड में भी कई बार ये शब्द आया हुआ है। इसका सिनोनिम भी कुछ पता होगा तो वो आप जरूर लिखिएगा, ठीक है।
Ingenious, used about a thing or an idea made or planned in a clever way, उसको हम इंजीनियस कहते हैं। Used about a thing or an idea made or planned in a clever way. So अब देखो ये दोनों शब्द जो हैं ये अगेन कंफ्यूजिंग वर्ड में कई बार आते हैं। एक शब्द और आ जाता है इंडिजिनस, तो ये ध्यान में रखिए। इंजीनियस का मतलब क्या है, आपको पहले भी ये शब्द कराया होगा चैनल पे भी, वैसे भी, अदरवाइज भी। इसको जीनियस से रिलेट कर लो। जीनियस इंसान जो होता है वो बहुत ही तीक्ष्ण बुद्धि का होता है, बहुत ही जिसको हम कहते हैं अपने कोलोकियल एक्सप्रेशन, बहुत जुगाड़ू होता है, उस हीट ऑफ द मोमेंट में चीज़ों को समझ पाता है वो। तो full of new ideas and clever at finding solutions to problems और एट इन्वेंटिंग थिंग्स, उसको आप इंजीनियस कहते हैं, right. So an ingenious idea, method, solution. जब सभी लोग परेशान हैं, किसी को कुछ सूझ नहीं रहा, और वो इंजीनियस आदमी क्या यार ये चीज़ तो ऐसे कर सकते हैं। She devised an ingenious solution to the problem, right. अब ये डिवाइस जो है यहाँ पे वर्ब के तौर पे इस्तेमाल हुआ है, नाउन में सीई हो जाता है ये। सो इंजीनियस, वैसे जीनियस के स्पेलिंग अलग है, बट ये याद रखने के लिए ज़रूरी है। और ये इनजेनुअस को याद रखना जेन्युइन से बहुत आसान हो जाता है। जेन्युइन की स्पेलिंग में आपको जी ई एन यू मिलता है, तो इनजेनुअस का मतलब honest, innocent, innocent, willing to trust people in a way that sometimes seems foolish. मतलब जो बड़ा बड़ा ही जेन्युइन इंसान है, सीधा साधा है, right, honest, innocent, willing to trust people in a way. इसीलिए इसके लिए कुछ और सिनोनिमस वर्ड कौन कौन से हो जाते हैं, जिसको हम कहते हैं बहुत ही गलिबल इंसान है, राइट, बहुत ही गलिबल इंसान है, बहुत ही नाइव है, सिंपल्टन है, सीधा साधा है, राइट। तो बहुत दिमाग नहीं लगा पाता ये, और लोगों को बहुत आसानी से ट्रस्ट कर लेता है, और जो लोग ट्रस्ट कर लें बहुत आसानी से और उसकी वजह से उनको चूना लग जाए या बहुत आसानी से लोग उनको अपने झांसे में ले लें, ऐसे लोगों को हम क्या कहते हैं, दे आर कॉल्ड क्रेजुलस। और इन जनरल देखेंगे तो आम आदमी क्रेजुलस होता है अगर वो एडवर्टीजमेंट से प्रभावित हो जाए और जा करके सामान खरीद ले, या बड़े बड़े क्लेम्स, उसके पास अपनी बुद्धि ना हो सोचने या समझने की, तो ऐसे लोगों को हम क्रेजुलस बोलते हैं। तो ये वर्ड ध्यान में रखें, gullible, naive, credulous, ingenuous. It is ingenuous to suppose that money did not play a part in his decision, right. मतलब <laughs> ऐसा सोचना कि पैसे ने कोई रोल नहीं निभाया उसकी इस डिसीजन में, ऐसा सोचना बहुत ही आ, मतलब नाइव एक्ट है। आप ऐसा कैसे सोच सकते हो। नेक्स्ट, नेक्सस। अगेन ये वर्ड आपने खूब सुना है। A complicated series of connections between different people or things, the nexus between teachers and students, the nexus between poverty and crime, nexus between bureaucrats and uh, businessmen, you know, तो यही होता है nexus, complicated series of connections.
स्क्रिबल करना, स्क्रिबल अपने आप में स्क्राइब रूट वर्ड है। To write something quickly and carelessly, जिसको आप कहते हैं ना जॉट डाउन करना, जल्दबाजी में जब कोई चीज आप लिखते हो। So to write something quickly and carelessly, to make marks with a pen और pencil that are not letters और pictures. The children had scribbled all over the walls. अब आपको ऑटोमेटिकली ये ध्यान में रहेगा कि बच्चे जो हैं वो घर की पूरी दीवारों को रंगीन बना देते हैं अलग अलग मार्कर्स, पेन, कलर से। Next word is a virago. ये भी वन वर्ड में कई बार आया हुआ शब्द है। A bad tempered woman who is aggressive and tries to tell people what to do, right? तो अब इसी से आपको मतलब समझ में आ गया, एक ऐसी महिला जो बड़ी बैड टेम्पर्ड है, बहुत एग्रेसिव है और सबको डिक्टेट करती रहती है कि तुम्हें ऐसे करना है, तुम्हें ऐसे करना है, ऐसे को विरागो बोलते हैं। Violent unpleasant woman who is often angry. तो थोड़ा सा ऑपोजिट ट्रेट जरूर है as far as womanly traits are concern. चले वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पे आते हैं। सब्स्टिट्यूशन बड़े सारे अच्छे रूट वर्ड हैं यहाँ पे। पहले सबसे पहले मुझे ये बताओ कि ऑप्शंस में आपको कौन-कौन से रूट वर्ड नजर आ रहे हैं। हाँ जी, यहाँ पे the state of being subject to death, this is the first question. बताइए रूट वर्ड तीनों ऑप्शंस के अंदर यहाँ पे कौन सा रूट वर्ड है? एम ओ आर, यहाँ पे सी I D E और यहाँ पे एल ओ जी यू ई। ठीक है, सो मॉर का मतलब होता है death, this is the root word. The state of being subject to death, deadly, immortality, mortality and morbidity. So the correct option is what? That is mortality. Mortality rate, rate. Uh, immortality definitely उसका opposite हो गया। Immortal, अमर, deadly कैसा है word आपको पता ही है। और morbidity जो शब्द है, uh, morbidity और mortality में आप थोड़ा सा confuse हो सकते हैं, तो इसके बारे में अभी मैं एक नेक्स्ट स्लाइड आपको मिल गई है, यहाँ पे अभी मैं थोड़ी सी इसकी डिटेलिंग में जाऊंगा। अगला है किलिंग ऑफ वंस मदर, बहुत बार आया हुआ, that is matricide, M A T R I matri हो या M A T E R mater हो, दोनों का मतलब क्या होता है? दैट इज मदर, ये मदर हो गई। रेजिसाइड, रेजीम, ये किंग की हत्या हो गई। इन्फेंटिसाइड, नवजात शिशु की हत्या हो गई। Introductory section of a literary work, that is prologue. Prologue, introductory speech या इंट्रोडक्टरी वर्क जो भी है उसको प्रो कहते हैं। जो कंक्लूडिंग है उसे आप एपीलॉग कहते हो, ये कंक्लूडिंग हो गया। वैसे ही आप बात करें मोनोलॉग की, इसके बारे में ही बात हुई है, जब एक इंसान बोले और बाकी लोग सुने, और डायलॉग जो है डाई दोनों तरफ से बातचीत हो रही है। तो आइए फटाफट एक बार क्विकली इसको रिव्यू कर लेते हैं।
So the first root is what? That is M O R, death. कौन कौन सा शब्द ध्यान में आ रहा है? M O R T U A R Y, mortuary, M O R G U E, morgue. अच्छा, इन दोनों शब्दों में क्या फर्क है? मॉर्ग एंड मॉर्चुरी, कई बार हम इनको इंटरचेंजेबली इस्तेमाल कर लेते हैं आ, कि दो, दोनों का मतलब एक ही होता है, सिमिलर वर्ड्स हैं, बट अगेन थोड़ा सा फ़र्क ज़रूर है। कई जगहों पे करते भी होंगे, बट क्लैरिटी थोड़ी सी हमें होनी चाहिए। M O R G U E morgue उस जगह को कहते हैं जहाँ पे डेड बॉडी को सुरक्षित रखने के लिए रखा जाता है। जो रेफ्रिजरेटेड आपका ड्रॉर होता है ना, उसमें डालते हैं। हॉस्पिटल्स में होता है इन जनरल। किसी की डेथ के बाद कई बार उसकी आइडेंटिफिकेशन नहीं हो पाई या उसका पोस्टमार्टम करना है तो वहाँ पे बॉडी को सुरक्षित रखा जाता है मॉर्ग के अंदर। जबकि मॉर्चुरी जो है वहाँ पे फ्यूनरल से जस्ट पहले, राइट, जहाँ पे आप रखते हैं वहाँ वो भी डेड बॉडी रखने की ही जगह है, बट अगेन थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट में डिफरेंस है कि अब सारी प्रक्रिया हो गई लेकिन अभी भी मॉर्चरी में रखी है, उसके बाद उनका अंतिम संस्कार जो है वो करना है। तो डेड बॉडी रखने की ही जगह है, but there is a slight difference. अगला शब्द, अभी जैसे शब्द इस्तेमाल किया पोस्टमार्टम, मरने के बाद, दैट इज पोस्टमार्टम। मरने से पहले जो है वो एंटीमार्टम होता है। और अगेन डेफिनेटली ये कहाँ से शब्द आता है? ये शब्द पोस्ट और एंटे, ये दोनों प्रीफिक्सेस हैं जो एक दूसरे के ऑपोजिट है। अगला जो शब्द है आपके पास मॉर से, वो कौन सा ध्यान में आ रहा है जो यहाँ पे अभी हमने किया था, मॉर्बिड, और इसी मॉर्बिड से मॉर्बिडिटी शब्द आ जाता है। ये वर्ड भी कोविड के टाइम पे आपने खूब सुना, कोमॉर्बिडिटी। तो देखो, मॉर्बिड स्टेट जो होता है वो एक्चुअली अनहेल्दी स्टेट होता है। अगर कोई बीमार है आ, और ऐसी बीमारी है जिसमें दवा उसको पूरी ज़िंदगी खानी है, या अगर वो ध्यान न रखे तो उसकी जान पे आ सकती है, क्योंकि एम ओ आर शब्द है। तो ये अनहेल्दी स्टेट जो है आपकी बॉडी का या आपके माइंड का, दोनों के लिए इस्तेमाल हो जाता है मॉर्बिडिटी का, राइट। तो इसका सीधे सीधे डेथ से रास्त मतलब रिश्ता नाता नहीं है। आ, किसी चीज़ को लेकर के मॉर्बिड ऑब्सेशन है आपको, तो वो भी क्या है, वो भी एक तरह की सनक है। कोई चीज़ अगर अनहेल्दी हो, गलत हो, तो उस कॉन्टेक्स्ट में आप लेकर के जाते हैं मॉर्बिड, और वहीं से नाउन बन जाता है morbidity, unhealthy state of your mind, body, health, जो भी है। अगला जो शब्द है हमारे पास वो आ जाता है मॉरिबंड। मॉरिबंड, मॉरिबंड का मतलब होता है क्लोजिंग टू डेथ। अब किसी का एक्सीडेंट हो गया, ब्लीडिंग हो रही है और 30 मिनट के अंदर अंदर उसकी मौत हो गई, तो उस 30 मिनट के दौरान वो क्लोजिंग टू डेथ था, आ, मौत के नज़दीक पहुंच रहा था। बाकी मॉर्टल और इमॉर्टल तो आप जानते ही हैं, अभी पीछे शब्द ही देखा हमने। तो मॉर्टल इमॉर्टल जो है दैट इज हम सब मॉर्टल हैं, नश्वर हैं, मरने वाले हैं, और जो अमर हो जाए वो क्या होता है? इमॉर्टैलिटी, इमॉर्टल। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं। अगला जो शब्द है हमारे पास दैट इज साइड। बहुत सारे शब्द हैं इससे, बट सारा यहाँ पे अकोमोडेट करना थोड़ा सा मुश्किल है। जो यहाँ पे लिख दिया उसको तो हटा ही सकते हैं। हाँ, पैट्री जो है ये ध्यान में रखिए, पैट्री हो या पैटर हो, ये फादर होता है, पिता की हत्या, ये किंग की हत्या हो गई थी, यहीं से पैटर्नल प्रॉपर्टी आता है, पटर्नल, मटर्नल और पैट्री मैट्री, ये पिता और वो माता। अब इसके अलावा जो कुछ नए शब्द हैं हमारे पास वो कौन कौन से हैं? What is the killing of brother? F R A T R I C I D E, fratricide. What is the killing of sister? That is S O R O R I C I D E, sororicide. Soror का मतलब sister. What is the killing of husband? That is mariticide. Marital relationship, marital status, तो वहां से याद रख लो, मैरिटस एक्चुअली आपका रूट वर्ड होता है हस्बैंड के लिए, तो मैरिटिसाइड जो है वो किलिंग ऑफ हस्बैंड है। अब हस्बैंड है तो फिर वाइफ की बात आएगी और वो हो जाएगी अक्सोरिसाइड, राइट, अक्सोरिसाइड। तो ये ध्यान में रखें आप अगेन। अब इसके अलावा जो बहुत ही आसान और बेसिक शब्द हैं वो सब जानते हैं आप। ये जो कितने भी कीटनाशक हैं, ये that is pesticide, insecticide, germicide, even liberticidal tendency, liberticide, ये भी देखने को मिलता है। तो ये तो सारे कीड़ों मकोड़ों को मारने वाला, पेस्ट को मारने वाला, इंसेक्ट को, जर्म्स को, लिबर्टी को मारने वाला। जैसे आप लिबर्टिसाइडल टेंडेंसी अगर कहीं पे पढ़ रहे हो, लिबर्टिसाइडल टेंडेंसी ऑफ गवर्नमेंट या रिजीम और ऑर्गेनाइजेशन, इसका मतलब कि वो आपके स्वतंत्रता का हनन कर रहा है, किलिंग कर रहा है। तो फ्रेट्री और फ्रेटर दोनों याद रखिए, ये दोनों भाई के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। Brother, F R A T E R, इसी से फ्रेटर्निटी शब्द आता है, भाईचारा, और ये ब्रदर के लिए दोनों ही रूट वर्ड हैं। सरार जो शब्द है दिस इज सिस्टर, ये सिस्टर के लिए रूट वर्ड है। सरोरिटी, मैरिटी मैंने आपको बता ही दिया, याद रखिए हस्बैंड के लिए है, मैरिटस रूट वर्ड होता है जिसका मतलब ही हस्बैंड होता है। अक्सौर जो है ये वाइफ है, और यहीं से आता है शब्द या एक्सप्रेशन यूक्सोरियस हस्बैंड। यूक्सोरियस हस्बैंड किस तरह का हस्बैंड होता है भाई? Loving husband. <laughs> अक्सौर का मतलब वाइफ है, यानी ये होता है पत्नी व्रता पति, यूक्सोरियस हस्बैंड। बाकी तो ये सब आसान है। चलिए, और अगला जो एक और शब्द था हमारे पास वो क्या था? दैट वाज लॉग। तो लॉग से ये शब्द हैं आपके पास, बट अदरवाइज लोका भी बोलने के लिए इस्तेमाल होता है, लेकिन यहाँ पे लोका नहीं है तो उससे काम चल जाएगा। आइए आगे बढ़ते हैं। IDIOMS of the day, wriggle out meaning, avoid doing something in some clever or dishonest way.
अरैक्नीसाइड, अनुराग शुक्ला जी ने बताया। तो अरैक्नीसाइड क्या होता है? अगर आप बैच में रहे हैं तो ये ज़रूर किया होगा। साइड से हमने करीब करीब मुझे लगता है कि पैंतीस चालीस वर्ड तो किए ही होंगे। अरैक्नीसाइड, एबोरिसाइड, बोविसाइड, ऑटोसाइड, बहुत सारे शब्द। बट वो फिर ना वोकैब की क्लास हो जाएगी रूट वर्ड की, तो इसलिए मैं थोड़ा सा बच रहा हूँ। एरेक्नी जो है वो किसके लिए इस्तेमाल होता है? वो होता है आपके स्पाइडर्स के लिए। अरैक्नीवोर, वी ओ आर ई, जो स्पाइडर्स को खाएं, स्पाइडर्स की हत्या, दैट इज अरैक्नीसाइड। एविसाइड, पक्षियों की हत्या। Wriggle out, avoid doing something in some clever, dishonest way. Ward off, ward off evil spirits, prevent something from harming or affecting. जो चीज आपको नुकसान पहुंचा सकती है उसको आप दूर कर रहे हैं। Carry the day meaning be successful, carry the day. Hit the road, leave for destination, right? Let's hit the road, चलो अब निकलते हैं, उठाते हैं गाड़ी। A tall order meaning a very difficult, कोई चीज अगर इन टॉल ऑर्डर कही जा रही है इसका मतलब उसको करना बड़ा मुश्किल है।